Hi friends, I am Rupa and welcome to our YouTube channel RUPA'S CORNER में आवर मींस मैं और आप लोग। I hope you all are doing well. तो गाइस WINTER आ चुकी है और हम सब ईगरली वेट करते हैं WINTER के लिए, क्योंकि WINTER मतलब ट्रैवलिंग, पिकनिक में जाना, वेडिंग फंक्शन अटेंड करना, क्रिसमस, न्यू ईयर और कितना कुछ। लेकिन WINTER के साथ साथ बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम भी आ जाती है और हमें वो सब फेस करना पड़ता है, क्योंकि WINTER में फटाक से टेम्परेचर ड्रॉप हो जाती है, कोल्ड वेदर हो जाती है, लो ह्यूमिडिटी के कारण हमारे जो बॉडी में जो नेचुरल जो मॉइस्चर होती है वो धीरे धीरे जैसे गायब भी होने लगती है एंड हमारे स्किन को बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जैसे कि dull face, dry body, flaky skin, chapped lips और कितना कुछ। अभी आप ये सुनकर टेंशन में पड़ गए हो। अरे यार टेंशन छोड़ो एंड WINTER एंजॉय करो। प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पर बैठी हूँ ना। तो आज कुछ मैं ऐसे टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी, वो भी अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदिक, जिसे फॉलो करके आप यूँ चुटकी में उन सभी प्रॉब्लम को भगा सकते हो। तो चलिए वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो प्लीज़ जो रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन है उसे प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड ऑलरेडी जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उसके लिए thank you very much. So let's get started.
Good morning guys, अभी है सुबह के साथ, तो हमें सुबह उठकर ही हमें लेना है एक ग्लास भर के वार्म वाटर। मॉर्निंग में काफ़ी एनर्जी लो फील होती है उठने के बाद, तो इसे पीकर आपकी एनर्जी आप रिस्टोर करोगे। नेक्स्ट आपको होना है फ्रेश। फ्रेश होने के बाद हमारे जो मॉर्निंग टी है उसे स्किप करके हम लेंगे एक हेल्थ ड्रिंक जो हम घर पे ही बनाएंगे। आप एक पैन में डेढ़ कप पानी ले लो, फिर उसमें छः से सात तुलसी के पत्ते, एक इंच अदरक और दो ऐसे दालचीनी के स्टिक एंड हाफ चम्मच अजवाइन डाल दो पानी में। फिर उसे अच्छे से बॉईल करो, इतना देर तक बॉईल करो ताकि वो एक कप में आ जाए। फिर उसे आप छान लो एक छन्नी के हेल्प से और उसमें आप हाफ चम्मच हनी ऐड करो एंड अच्छे से मिक्स करो एंड उसे पी जाओ। गाइस WINTER में ये हेल्थ ड्रिंक अगर डेली मॉर्निंग में आप ले सकते हो तो ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, बहुत ही इफेक्टिव है। इससे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, आपको कोल्ड एंड काफ से प्रोटेक्ट करती है, आपकी बॉडी अंदर से क्लीन करती है, आपकी फूड डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है। अगर आपकी बॉडी अंदर से क्लीन, अंदर से हेल्दी रहेगी तो बाहर उसकी रिफ्लेक्शन ज़रूर दिखेगी, बाहर से भी आपकी फेस स्किन उतनी ही ज़्यादा ग्लोइंग एंड उतनी ही ज़्यादा प्लम्पी दिखेगी।
गाइस, बॉडी को अंदर से तो हमने क्लीन कर ली है, अभी हम करेंगे बॉडी को बाहर से भी क्लीन। उसके लिए हमें रेडी करना है एक होममेड स्क्रब। स्क्रब के लिए हमें चाहिए टू स्पून सेसमी सीड्स, मतलब जो वाइट तिल आती है वो हमें लेना है एक बोल में। फिर उसमें डालना है रॉ मिल्क। अब मिल्क ऐसे डालो कि आपकी जो सेसमी सीड्स है वो अच्छी तरह से भीग जाए एंड उसे आप टू टू थ्री आवर्स तक रख दो ऐसे ढककर। फिर आप मिक्सर ग्राइंडर में आप दरदरा करके उसे पीस लो। नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे वन स्पून हनी और अच्छे से मिक्स कर लो। अभी आपकी होममेड स्क्रब रेडी है। आपकी फेस को पानी से थोड़ा सा गीला कर लो और फिर हल्के हाथों से ऐसे सर्कुलर मोशन में उस पेस्ट को आप रब करो फेस के ऊपर एंड एक मिनट तक उसे मसाज करो। फिर आपको नॉर्मल वाटर से आपकी फेस को क्लीन करना है। गाइस, मार्केट वाली जो स्क्रब होती है उसे स्किप करके आप होममेड स्क्रब ही यूज़ करने के लिए ट्राई करो एटलीस्ट विंटर में, क्योंकि मार्केट वाली जो स्क्रब होती है वो बहुत ज़्यादा हार्श होती है, इसलिए हमारी स्किन और भी ज़्यादा ड्राई हो जाती है। तो गाइस, सेसमी सीड्स में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होने की वजह से आपकी स्किन को हील करती है, आपकी स्किन को ग्लो करने में हेल्प करती है, मॉइस्चर प्रोवाइड करती है एंड मिल्क में होती है लैक्टिक एसिड जो आपकी पोर्स को अंदर से क्लीन करती है एंड आपकी फ्लेकी स्किन को भी नरिशमेंट देती है। गाइस, स्क्रबिंग के बाद फेस अच्छे से क्लीन हो गई है, हमारे जो डेड स्किन सेल्स है वो रिमूव हो गई है, थोड़ी बहुत ग्लो भी आ चुका है, लेकिन हमें और भी ग्लो लाना है फेस पर। तो उसके लिए हम रेडी करेंगे होममेड फेस पैक, जिसके लिए हमें लेना है छः से सात मैरीगोल्ड फ्लावर। उसकी सिर्फ पंखुड़ी आप ले लो, जो ग्रीन पार्ट है उसे रिमूव कर दो, फिर उसे अच्छे से ऐसे आप पीस लो एंड उसमें आप डाल दो वन स्पून सैंडलवुड पाउडर, थोड़ी सी कस्तूरी हल्दी एंड लास्ट उसमें ऐड करो टू स्पून कर्ड। फिर उसे अच्छे से आप मिक्स कर लो और एक थिक पेस्ट बना लो। नेक्स्ट आप उसको आप as a face pack face पर अप्लाई करो एंड 15 से 20 मिनट तक रख कर उसे नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लो। मैरीगोल्ड आपकी ड्राई स्किन को हील करेगी, प्रिवेंट करेगी प्रीमैच्योर एजिंग को। आपकी फेस पर अगर रेडनेस है तो उसे भी रिड्यूस करेगी। सैंडलवुड पाउडर आपकी एक्ने प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, रिंकल को प्रिवेंट करती है। टर्मरिक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होने की वजह से ये आपकी स्किन को ग्लो करने में हेल्प करती है, अपनी जो आपकी जो एक्ने स्कार्स है उसे फेड करती है एंड कार्ड की वजह से आपकी जो पिगमेंटेशन है वो रिड्यूस होगी, मॉइस्चर प्रोवाइड होगी एंड आपकी जो डेड स्किन सेल्स है वो भी अच्छी तरह से रिमूव करती है कार्ड। तो आप ये फेस पैक आप वीक में एक बार ज़रूर ट्राई करना एंड आप खुद ही देखना कि एक नेचुरल ग्लो आपकी फेस पर आ जाएगी फेस पैक अप्लाई कर।
WINTER में और जो एक बड़ी प्रॉब्लम है वो है लिप्स का फटना। लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है एंड कभी-कभी तो खून भी बाहर आने लगता है। तो फेस के साथ साथ हमें लिप्स का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर करेंगे लिप्स स्क्रब। उसके लिए हमें लेना है two spoon sugar, half spoon honey and half spoon almond oil. उस अच्छे से मिक्स करो, स्क्रब रेडी। अभी हमको फिंगर की हेल्प से इसे पेस्ट को लिप्स पर अप्लाई करना है एंड हल्के हाथों से उसे रब करना है थर्टी सेकेंड तक। इसे आपकी जो लिप्स की जो डेड स्किन है, जो वाइट सी स्किन आ जाती है लिप्स पर, वो अच्छे से रिमूव हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी एंड शुगर यहाँ पर अच्छे से एक्सफोलिएट का काम करेगी। हनी आपकी लिप्स को मॉइस्चर प्रोवाइड करेगी। आलमंड ऑयल आपकी जो ब्लैक स्पॉट है उसे रिड्यूस करेगी। उस स्क्रब को क्लीन कर लो पानी से एंड कोई थिक लिप बाम अप्लाई करो। आप बोरोलिन भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। WINTER में हमारे बॉडी बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। जितनी भी आप बॉडी लोशन अप्लाई कर लो ना, फिर भी कुछ देर के बाद हाथ पैर वाइट वाइट दिखती है। तो हमारे बॉडी को भी अच्छे से केयर करना पड़ेगा। इसके लिए आपके पास जो भी ऑयल अवेलेबल है आप ले लो। मैं यहाँ पर कोकोनट ऑयल ले रही हूँ एंड उसे थोड़ा सा गर्म कर लो। आप डबल बॉयलर प्रोसेस में कर सकते हो, माइक्रोवेव में कर सकते हो। फिर शावर से पहले आपको अच्छे से बॉडी को उस ऑयल से मसाज करना पड़ेगा एंड वन आवर तक आपको रख देना है। तो वन आवर बाद शावर लेते टाइम आप इस टाइप की लूफा ले लो, उसमें आपकी शावर जेल ले लो एंड उससे आपकी बॉडी को क्लीन करो तो एक्सेस ऑयल रिमूव हो जाएगी। आपकी बॉडी जितना ऑयल एब्जॉर्ब करना है वो कर लेगी। आफ्टर शावर जब आप बॉडी लोशन अप्लाई करते हो आपकी बॉडी पर, उस बॉडी लोशन पर आप two to three drops glycerin ले लो एंड उसे हाथ से आप ऐसे मिक्स करो, फिर उसको बॉडी पर अप्लाई करो तो देखना दिन भर आपकी बॉडी मॉइस्चराइज रहेगी, बिल्कुल भी वाइट वाइट नहीं दिखेगी एंड सेकेंड टाइम भी आपको बॉडी लोशन अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी। सो गाइस, अभी हम रेडी करेंगे एक होममेड नाइट सीरम। अगर इस सीरम को आप पूरे WINTER में अप्लाई करोगे तो आपकी फेस बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी एंड बहुत ज़्यादा ग्लोइंग भी दिखेगी। तो इस होममेड सीरम को बनाने के लिए हमें लेना है ग्लिसरीन टू स्पून, उसमें ऐड करना है four spoon rose water, next उसमें ऐड करना है हाफ नींबू का रस एंड लास्ट उसमें ऐड करना है two spoon aloe vera gel. Then उसे आप अच्छे से मिक्स करो एंड इसे आप डेली नाइट में अप्लाई करो। आप इसे ज़्यादा बनाकर भी वन वीक तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हो, लेकिन आपको ग्लास एक बॉटल में ही स्टोर करना है। सोने से पहले इस सीरम को आपकी क्लीन फेस पर आपको डेली अप्लाई करना है। ये सीरम आपको बहुत अच्छे से मॉइस्चर प्रोवाइड करेगी। अगर आपकी फेस पर कोई पिगमेंटेशन है तो वो भी इससे रिमूव होगी होगी क्योंकि इसमें लेमन जूस है। गाइस, ये सीरम आप ज़रूर ट्राई करना, आपको अलग से मॉइस्चराइज़र या क्रीम भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी, बिल्कुल भी आपकी फेस ड्राई नहीं होगी। सुबह उठने के बाद भी आपकी फेस पर आप ग्लो देखना।
तो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना एंड साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और उसी के बगल में जो छोटा सा बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना, ताकि मैं जब जब भी वीडियो डालूँ आप लोगों के पास पहले नोटिफिकेशन जा सके एंड आप पहले मेरे वीडियो को देख पाओ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all.